काफ़ी समय से ओम प्रकाश जी अपने बयानों को लेकर खासी चर्चाओं में हैं। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि लगातार भाजपा सरकार के खिलाफ जो उनके जो बयान वो दे रहे हैं या जो विरोध के बयान दे रहे हैं, उसके पीछे क्या कारण है। सर, सबसे पहले तो etv bharat में आपका स्वागत है। आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह से अब तो लोग ये कहने लगे कि योगी सरकार के सामने सबसे बड़ा विपक्ष है तो वो भारतीय सुहेलदेव भारतीय जनता पार्टी के राजभर जी हैं।
सबसे पहले तो आपको धन्यवाद। हम भारतीय जनता पार्टी के विरोधी नहीं हैं, हम सहयोगी दल हैं। हम पिछड़ी जाति के 27 परसेंट आरक्षण में तीन कैटेगरी बनाने के लिए जो वादा अमित शाह जी ने किया, सदन के अंदर माननीय मुख्यमंत्री जी ने बयान दिया, हम उसी बात को लेकर के लड़ रहे हैं कि तीन कैटेगरी बना दो, जो जातियां अभी तक अपने अधिकार से वंचित है उनको भी हिस्सा मिलने लगे। एक तो हमारा ये इशू है। दूसरा इशू है कि आज प्राथमिक विद्यालय में एक करोड़ सतहत्तर लाख बच्चे पढ़ते हैं। वहाँ ना तो नेता का बेटा पढ़ता है, ना अधिकारी का बेटा पढ़ता है, ना किसी अमीर का बेटा पढ़ता है। और सबसे बदतर शिक्षा की हालत है प्राथमिक विद्यालय में, वहाँ गरीबों के बच्चे पढ़ते हैं। एक लाख उनसठ हजार प्राथमिक विद्यालय हैं, तीन लाख अट्ठारह हजार पद खाली हैं। तो उसमें बेहतर शिक्षा कैसे हो, इसके लिए कानून बने। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जी ने संविधान में चार जाति बनाया है, अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजात, पिछड़ी जात और सामान्य जात। दो जाति अनुसूचित जात, अनुसूचित जनजाति के बेटा बेटी को बिना पैसे में पढ़ाकर डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, कलेक्टर बनाने की कोचिंग खोली है। दो जातियां पिछड़ी जात और सामान्य बची हुई हैं। इन दोनों जातियों के भी बेटा बेटी को बिना पैसे में पढ़ाकर डॉक्टर, मास्टर, इंजीनियर, कलेक्टर बनाने की कोचिंग उत्तर प्रदेश के हर जिले में खुलनी चाहिए।
सर, लेकिन जो बयान आप दे रहे हैं उससे कहीं ना कहीं असहज तो भाजपा को होना पड़ना है ना। वो आपके सहयोगी भी हैं, आप सरकार में भी सहयोगी हैं, कैबिनेट में ये बात रखी जा सकती है।
बिल्कुल, कैबिनेट में कहते कहते थक गए। आपने देखा कि देश का दुर्भाग्य है कि जो सुप्रीम कोर्ट की बात सब लोग मानते हैं, सुप्रीम कोर्ट के भी जज आप लोगों के माध्यम से जनता के बीच में अपनी बात को ले आए। अभी अभी आपने देखा कि सीबीआई के वर्मा जी, जो एक स्वतंत्र जांच, जांच एजेंसी है, वहां के डायरेक्टर ने आरोप लगाया कि हमारे ऊपर दबाव है, सही काम न करो, और रातों रात सीबीआई के डायरेक्टर का ट्रांसफर हो जाता है। एक दुर्भाग्यपूर्ण कदम है।
सत्ता में रहने के बावजूद सत्ता पर ही आक्रामक होने वाले ओमप्रकाश राजभर यह भी संदेश दे गए कि परिवार में कितने भी भाई हों, रहना सबको साथ ही पड़ता है। यानी ओमप्रकाश राजभर का साफ कहना है कि वो भाजपा से गठबंधन वापस लेने के मूड में बिल्कुल नहीं है, लेकिन वो सरकार की आलोचना यूं ही करते रहेंगे। भुवन चंद्र, etv bharat.